नमस्कार, मैं हूं देवेंद्र, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी। राष्ट्रपति पद के लिए 18 जुलाई को चुनाव होने हैं और इसको लेकर जहां एनडीए पूरी तरीके से तैयार है, एनडीए की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू चंडीगढ़ आई थी और विधायकों से मुलाकात की थी। अब कांग्रेस के नेताओं से, कांग्रेस के विधायकों से जो विपक्ष के उम्मीदवार हैं यशवंत सिन्हा, वो भी मुलाकात करेंगे। कांग्रेस विधायक दल की बैठक भी बुलाई गई है, इसी को लेकर बात करेंगे। हमारे साथ असंध से कांग्रेस के विधायक shamsher singh gogi हैं। क्या तैयारियां हैं, आपके उम्मीदवार हैं और द्रौपदी मुर्मू तो वोट मांग के गई हैं।
देखो, द्रौपदी मुर्मू ने मांग लिए और हमारे जो कैंडिडेट हैं वो बारह तारीख को आएंगे और बारह हम तो पूरा जोर शोर से उनका समर्थन करेंगे, क्योंकि जिस तरीके का सिस्टम इस बीजेपी ने पैदा किया है, लोकतंत्र के तो ये खिलाफ ही हैं, <clears throat> लेकिन इतना बड़ा संवैधानिक पद है, मुझे कहना नहीं चाहिए, लेकिन आप मेरे को बताओ, क्या हिंदुस्तान के सब लोग जानते हैं कि हमारा राष्ट्रपति कौन है? पीछे पाँच साल से राष्ट्रपति है, सम्माननीय है, सब लोग राष्ट्रपति पद की इज्जत करते हैं, लेकिन बीजेपी ने ऐसा व्यवस्था बना दी है कि पता ही नहीं लगने देते कि राष्ट्रपति कौन है। अब भी भाई अगर एक तरफ तो कहते हैं जी सहमति करो, अगर सहमति करो तो आप किसी का नाम दो ना, फिर विपक्ष उस पर बह मतलब सहमति दे या ना दे, तो बिना नाम दिए कैसे सहमति हो सकती है? मतलब चलाकी, हर टाइम चलाकी। और कैंडिडेट भी ढूंढ के ले आएंगे, राष्ट्रपति का कैंडिडेट दे के भी वोट ढूंढ रहे हैं।
तो जिस तरीके से द्रौपदी मुर्मू को वो लेकर आए हैं, वो तो आश्वस्त नजर आ रहे हैं कि उनकी उम्मीदवार जो हैं राष्ट्रपति बनेंगी। आप लोग भी आश्वस्त हैं और क्योंकि आपकी संख्या तो कम है, क्रॉस वोटिंग करवा पाएंगे आप?
देखो, अगर देश की जनता अगर सोचेगी और उनके जो नुमाइंदे हैं अगर उनकी अंतरात्मा सही में जिंदा है, फिर तो यशवंत सिन्हा बनेगा। और अगर भक्ति करनी है, ठीक है, तो राम भगत जो हैं फिर वो तो भगत ही हैं, किसी को बनवा लो।
हरियाणा के आपके ही साथी विधायक हैं, जजपा पार्टी से हैं, वो नाराज़ नज़र आ रहे हैं अपने ही नेता से, दुष्यंत चौटाला से, और कहते हैं कि दुष्यंत चौटाला को काम बोलते हैं तो काम नहीं होते, लेकिन सीएम को बोल देते हैं तो काम हो जाते हैं। सुरजा खेड़ा ने जो उनके निर्दलीय उम्मीदवार जीत कर आई पार्षद चेयरपर्सन, उनको बीजेपी ज्वाइन करवा दी सीएम हाउस में जाकर। आप इस पूरे घटनाक्रम को कैसे देखते हैं?
देखो जी, ऐसे है, ये जो बीजेपी है ना, इसका जो साथ देगा ये उसको भी खाएगी और जो साथ नहीं देगा उसको जेल भिजवाएगी। यही इनका ट्रेंड है। जो इनके खिलाफ बोल रहे उनको तो जेल भिजवा दो। और उसी दुष्यंत चौटाला की वजह से तो इनकी सरकार चल रही है और उसी दुष्यंत चौटाला को ख़त्म करने के लिए उसी के एमएलए को बढ़ावा दे रहे हैं। खुद जो मेरी रिपोर्ट है, खुद मुख्यमंत्री जी ने ये दिशा निर्देश दे रखा है कि दुष्यंत चौटाला के कहने से कोई काम नहीं करना, मेरे से पूछ के करो। जब अफसर उससे पूछ के काम करेंगे तो दुष्यंत चौटाला एमएलए को कैसे खुश रखेगा? और वैसे भी इलेक्शन से पहले इन्होंने दुष्यंत से अपनी दूरी बनानी है, क्योंकि जो इनकी अपना तरीका है काम करने का, वैसे तो इन्होंने म्यूनसिपल कमेटी वाले इलेक्शन में ही शुरू कर दिया था, लेकिन ऊपर के दबाव में फिर इनको दोबारा एडजस्टमेंट करनी पड़ी। लेकिन एमएलए के इलेक्शन से पहले ही ये दुष्यंत से अपनी दूरी बना लेंगे और ये दोनों अलग हो जाएंगे। ऐसा
तो आपको ये लगता है कि जो जजपा विधायक बगावत कर रहे हैं या फिर विरोधी सुर बोल रहे हैं तो वो एक रणनीति के तहत है?
बिल्कुल इनकी रणनीति है और वो देखना आप बीजेपी ज्वाइन करेंगे, उनको बीजेपी ज्वाइन करा लेगी, क्योंकि बीजेपी एक ऐसी पार्टी है भाई कितना ही चोर हो, कितना ही बड़ा भ्रष्ट आदमी हो, अगर वो बीजेपी में चला जाए तो गंगा ना आ जाएगा। अभी आप कह रहे थे <coughs> भाई चेयरमैन जो बने इंडिपेंडेंट, हमारे यहाँ भी असंध में एक चेयरमैन बना था, इंडिपेंडेंट था, कुछ लोग कांग्रेस के भी उसके साथ लग गए थे और वो भी अपने आप को कह रहे थे कि ये तो कांग्रेस का कैंडिडेट है। अब सुनना है भाई बीजेपी ज्वाइन कर गया वो कल, आज मेरे पास फोटो आई हैं और आज यहाँ मुख्यमंत्री जी को मिलने आया वो अभी हरियाणा भवन में ही है। तो उसके ऊपर इल्ज़ाम क्या है कि पहले बीजेपी ने उसके खिलाफ इल्ज़ाम लगाया कि इसकी जो दसवीं की मार्कशीट है, जो सर्टिफिकेट है, वो जाली है, यूपी से बनवा के ले रखे है। अब जब उसके ऊपर दबाव बन गया तो अब बीजेपी ने उसको ज्वाइन करा लिया। तो एक संवैधानिक पद पे बैठने वाला आदमी जिसने इस तरह का काम किया है, पहले उस पर यह दबाव बनाया, फिर उसको बीजेपी ज्वाइन करा ली। तो क्या बीजेपी के अंदर ऐसी कोई मर्यादा है कि अब उसकी जांच जो है वो ईमानदारी से होगी? मेरे को नहीं लगता कि अब जांच ईमानदारी से होगी, लेकिन जब तक हम हैं तो ये जांच भी करनी पड़ेगी और इसका जवाब भी देना पड़ेगा, क्योंकि गलत तरीके से अगर आप संवैधानिक पद पे ही लोगों को बैठा दोगे तो फिर भ्रष्टाचार और संविधान और ये सारा सौदा जो है इकट्ठा ही नहीं हो जाएगा।
फिर भ्रष्टाचार को मतलब जीरो टॉलरेंस क्या है? जीरो टॉलरेंस ये है कि बीजेपी के लोग भ्रष्टाचार करें तो कोई दिक्कत नहीं, कोई दूसरा करे तो फिर जीरो टॉलरेंस है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। shamsher singh gogi असंध से कांग्रेस के विधायक मेरे साथ थे और राष्ट्रपति चुनाव होने हैं उसको लेकर हरियाणा में राजनीतिक स्थिति को लेकर बात की। मैं हूं देवेंद्र, कैमरा के पीछे मेरे सहयोगी जशन। नमस्कार।